How to deal with depression and anxiety? Yes, sir. सारे yes. कितने चाहते हैं, यह हो आजके सेशन का टॉपिक. जी जो depression word है, आजकर बहुत कॉमन हो गया है. चोड़े चोड़े बच्चे भी कह रहे हैं कि मैं depressed हूँ. हसने वाली बात नहीं है और वो दभाया कहा रहे हैं. अब सबसे पहले हमको मिल करके यह समझना है, what is depression? और फिर देखेंगे कि इसका क्या solution है. क्या इस सिर्फ एक psychological सोच है? या फिर इसका physical जो हमारे अंदर chemical जो imbalances हो रहे हैं, ब्रेन के अंदर. उससे भी कोई connection है. Sir, depression basically मुझे यह लगता है कि वो चीज है जब हम बहुत जादा एक्सपेक्ट करते हैं और अमें डर होते हैं कि हम वो एक्सपेक्टेशन को फुल्फिल नहीं कर पाएंगे. वो किसी और की भी एक्सपेक्टेशन हो सकते हैं, हमारी भी एक्सपेक्टेशन होती है. हमेशा एक प्रॉब्लम की छोटे से फ्रेग्मेंट को देखते हैं. और उस फ्रेग्मेंट पे काम करते रहते हैं. होलिस्टिक अप्रोच नहीं है हमारी. होलिस्टिक मतलब कि हम पूरी तरह से नहीं देखते हैं किसी भी प्रॉब्लम को. माल लो प्रॉब्लम ये है, इसके इतने से एस्पेक्ट कोम ने देख लिया, या आधे को देख लिया. और उस आधे को ठीक करते चले जा रहे हों. क्या उससे प्रॉब्लम ठीक हो जाएगे? तो one is psychological, which I agree, it is. उसमें कोई डाउट नहीं है. कि अगर उल्टा सोचोगे तो physically हमारे बॉड़ी के ओपर reactions उस तरह के होने लग जाएगे. स्ट्रेस होगा तो physically problems आने लग जाएगे. अट क्या इसका कोई physical reason भी है? Depression का. consecutive failures. That's what I think. Due to consecutive failures. एक बार बंदा फेल वा, उसके बाद दुबारा होता है, फिर दुबारा होता है, तो then somewhere the person starts to think that it's not just my belief, it's actually true that I'm not that able. So again, what you're talking about, what level is it? Is it on the physical level or on the psychological level? It's been on the psychological level, in which I have already had many sessions on how to deal with failure, how to never give up, how to see life, को किस तरीके से देखना है, कि एक event का end आपकी life का end नहीं है, क्या इसके पीचे कोई physical reason भी है या नहीं है? Physically कुछ ऐसा हो रहा है हम सब के साथ में, जहां पर कोई बहुत बढ़ी गरबढ है, और उस physical की वज़े से psychologically you're not feeling good. कई बार ऐसा नहीं होता कि उल्टा सीथा कुछ नहीं हुआ है आपके साथ, मुझना सब कुछ ठीक चल रहा है, फिर भी आपको अच्छा नहीं लगा, you're feeling bad, ऐसा हुआ है नहीं हुआ है, बिना किसी वज़े के ही mood खराब है, ऐसा होता है नहीं होता है, ऐसा क्यों होता है? वो दो-तीन दिन तक, for example, bed पर है, उसका कुछ करने का मन नहीं कर रहा है, that person is feeling sad, without any, नहीं, वो ब्रेक अप नहीं, वो तो फिर psychological होगे है, समझ गए है, ब्रेक अप की वैसे बहुत आरे लोग खुछ भी तो होते हैं, आप किसी दॉक्टर के पास में जाओगे, तो वो psychological पर जादा ध्यान नहीं देखा, वो क्या करेगा, फटा-फट से अपना वो निकाला, उस पर लिखा, ये खा लो, तो वो किस लेवल पर काम कर रहा है, फिजिकल, और actual में psychological लेवल पर आपको खुद काम करना होता है, कोई और आपके लिए नहीं कर सकता है, बाहर से कोई कितना को भी बोलता रहे, चाहिए वो डॉक्टर बोल रहा है, चाहिए मैं बोल रहा हूँ, चाहिए कोई और बोल रहा है, इतना फर्त नहीं पड़ता है, जब तक कि आपके खुद के अंदर से ना आ जा, कि मुझे अपनी थिंकिंग को चेंज करना है, तो psychologically अपने आपको कैसे ठ कि करना है, वो किसके हाथ में कंट्रोल है, पूरी तरह से आपके हाथ में है, पहले तो इसको अच्छे से समाई लो, जिसने सोच लिया कि नहीं, अब बहुत हुआ, अब मुझे आगे भढ़ना है लाइफ में, एक सेकर में बाहर, एक मेने तक बैठ करके रो रहे थे, ऐसा ह में नहीं आता है, चल खड़ा हो, आगे बढ़े आए, कोई बात नहीं, क्या होगे, और एकदम से सब कुछ बदल जाता है, इसको बोलते हैं, साइकलोजिकल, उस वक्त अगर फिजिकल भी जो हमारी बॉड़ी का जो केमिकल लोचा है, वो हमारा साथ दे, तो और अच्छा ह हो जाएगा, यही तो दबाईयां करती है, यो े दोक्टेस दबाईयां देते हैं उससे क्या होता है, अंदर जो पिजिकल लेवल पर गड़बर हो रहे होती है, उसको वो सभालते है, उसके भी शिम्टम को सभालते है, कास को नहीं, आज हम कास पर जाने वाले हैं, दोनोे म होता है basically कुछ ऐसे chemicals हैं जो release होने चाहिए वो release नहीं हो रहे हैं तो you are feeling bad without any reason उसके साथ में कुछ और भी उल्टे सीथे thoughts चल रहे हैं तो और एक cycle घूम रहे हैं उन thoughts के विए से और बुरा लग रहा है जितना बुरा लग रहा है और thoughts आ रहे हैं और जब मूड बहुत बढ़िया होता है तब कैसे गाने सुनेगा मन करता है समझ रहे हो ना कैसे एक दूसरे को impact करता है physical और psychological इन दोनों को अगर हम समझ पाएं और इन दोनों लेवल्स पर अच्छे से काम करें तब जागर गर इस problem का हम एक चोल में permanent solution निकालता है अब इसको ध्यान से समझ लेना मतलब physically क्या अगरबर होती है कुछ ऐसे chemicals हैं जो release होने चाहिए हमारी brain में वो नहीं होते है जिसकी वैसे भी start feeling bad और कुछ ऐसे chemicals हैं जो release नहीं होने चाहिए for example cortisol वो release होता चला जाए है stress hormone भी बोलते हैं उसको तो ये medications क्या करती है उसको block करती है जो release नहीं होना चाहिए और जो होना चाहिए उसको artificially create कर देती है वो release होने लग जाता है तो आपको अच्छा feel होने लग जाता है दवाई लेते हैं एकदम से अच्छा feel होने लग जाता है but क्या ये permanent solution है बिमारी का इलाज करने के दो तरीके है एक है बिमारी के जो symptoms है सिर्फ उसका हम इलाज करें एक है बिमारी की जड़ को काट ले पर एक्जामपल गाडी में आपके fuel नहीं है और आप psychologically बड़ अच्छा सोच तो मुझे बहुत जाना है ये मेरा goal है मैं इतनी speed पर चलाओ वो सारा plan मना लिया गाडी में fuel ही नहीं है तो रीजन क्या है फिसकल है और साइकलोचिकल है फिसकल है ऐसे ही बॉडी में अगर हमारे fuel ही नहीं है या fuel में ही मिलावट है तो रीजन फिसकल हो गया मान लोग किसी का पेट ब्लॉक है चार-पाच दिन से काम ही नहीं हुआ है और वो यहाँ पर बैठे होई है बैठे होंगे क्या वो धंसे समझ पाएंगे कि मैं बोल क्या रहा हूँ सब ब्लॉक हुआ पड़ा है अईरुएदा क्या क्या है हर बिमारी की जड़ क्या है पेट है यह पता है हमको वोकि जो भी फ्यूल चाहिए हमारी बॉड़ी को चाहिए ब्रेन को चाहिए और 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 और्गन को चाहिए कुछ भी चाहिए जानि जो हम खाते हैं उसको एनरजी में कनवर्ट करने काम कहां पर होता है यहां पर होता है तो अगर पेट हमारा ठीक काम नहीं कर रहा है तो ब्रेन के से ठीक काम करेगी तो अगाओ दिमाग मैं बेचरा हूँ फायरवधिक मेटेजिम सेंजरी का इस्ट्रेंट हूँ मैं अलोपैदी भी बढ़ता हूँ तो जब आप आज बात कर रहे थे तो मेरे मैंड में सारी वही ड्रक्स आ रहें थी एंटी डिप्रेसेंट एंटी सेडेटिव एंटी हिपनॉटिक्स जो आजकल ड बात बोली ना के रूट वह मेंड चीज वही है मैंने काफी पेशेंट भी मेरे क्लेनिक पर आते मेरे फादर भी डॉक्टर है डिप्रेसेंट के तो हम लोग क्या करते हैं उन्हें एंटी सेडेटिव जो ड्रग है हमने उन्हें देदी जिससे के माइंड रिलेक्स हो गया अ आप जो है सोचे ना मैंड आपका जादा ना सोचे ओर थिंकिंग जब आप ओर थिंकिंग में पहुशते हैं तो ये सारी चीजे आपके साथ होती है तो सब कुछ सोचते हो तो सब कुछ contract होने लग जाता है ऐसा होता है नहीं होता है यह जो medication से क्या करती है जो चीज एक तरीके से सिकुड गई है contract हो गई है उसको थोड़ी जर के लिए relax करें ऐसे होता है यह सर यही हो तर एक step और आगे बढ़ते हैं आप और बताओ तो सर यही condition ना जैसे कि आप आप anti-sendative drug ले रहे हैं तो वो जब आप long term के लिए ले लेंगे ना तो एक condition वो आएगी सर आपको उतनी dose से नीन नहीं आएगी तो इससे क्या होगी condition आगे के लिए हमारे बहुत problem हो जाती है उस ड्रग से और एक problem और है medications वह भी मैं यहां पर clear कर जाता हूँ medication क्या कर सकती है एक तो जो आपकी body stressed out हुई पड़ी है brain stressed out है आपके organs stressed out है उसको relax कर दिया दूसी तरफ से यह क्या कर सकती है आप उठा सकती कुछ ऐसे chemicals release कर सकते है जिसकी वह से आप excited हो जाओगे यह दोनों ही stages अगर natural ना हो तो ख़तरनाक है जैसे के सब कैफीन होती है हाँ जैसे हम लोग चाई पी ते हैं तो उसमें इस overthinking a problem it is not a problem तो कि कुछ भी काम आपको करना है तो आपको सोचना पड़ता है क्या लगता है यह जो athletes है cricketers है जब यह खेल रहे होते हैं इनकी thought process किस level पर चल रही होती है तेजी से सोच रहे होते हैं बहुत धीरे सोच रहे होते हैं तो speed of thinking is not a problem if thinking is not a problem अंगर उस thinking एक्ए थिंखिझ नहीं है तो problem Crality है तो जितना मरजी सोच लो कोई दिक्कत नहीं है जैसे अभी सेशन हमारा चलने ज़ने वाला है महदो जितनी की देर तक चलने बाला है अगर पूरे दिन भी चलता रहे तक मुझे कोई दिक्कत नहीं I will not feel tired तो मैं अभी सोच रहा हूँ या नहीं सोच रहा हूँ जो रिलाक्स पड़ा हूँ क्या बोल रहे हो भाहिए ऐसा तो रही है ना आपने बोला मैंने सोच आपने बोला यहां से मैंने कुछ बोला आपने बोला तो एक communication चल रहा है एक के बाद एक हम लेयर्स को अटाते चले जा रहे हैं, मतलब थिंकिंग बहुत ही डीपर लेवल पर चल रही है उसकी वैसे कि हमें टाइट फिल कर रहा है, जितना थिंकिंग में क्लारिटी आती चली जाती है, हम कॉंट्रैक्ट नहीं करते हैं, एक्स्पांड करते हैं वो जो केमिकल जंदर जा रहे हैं, उसकी डोस बढ़ाते चले जाओ, इतने एक्साइटेड हो जाओगे, होश भी नहीं होगा कि कर क्या रहे है, मतलब जरुद से जादा खुश हो जाओगे, और जब भी आप जरुद से जादा खुश हुए हो पास में, अपने एक्स्पिरे हो ना ओवर एक्साइटेड हो, नॉर्मल एक्स्टेट नहीं तो प्रॉब्लम इसके बहुत बढ़ी क्या है, कि इन मेडिसेंस की वज़े से जो एक्साइटमेंट हमको मिलता है, लोग को उससे अटाक्मेंट हो जाती है, फिर एक नॉर्मल स्टेट भी होगी, जैसे एक मेडिके लिए फ्यूल क्या है, फूद मतलब क्या, what is food, what do you call as food, burger, pizza, what do you mean by healthy food, physical activity से तो फ्यूल बर्न होगा, उसके बाद में फ्यूल चाहिएगा, नहीं तो अगर आप फिसिकल अक्टिविटी करो, और फ्यूल धंका ना लो, तो फिसिकल अक्टिविटी भी आपके लिए नुकसान करेगे तो अभी हम बात कर रहे हैं फ्यूल का वट इस फ्यूल फर अर बाड़ी जो हम खा रहे हैं सुबसरा तक वो पैकेज फूड जो खा रहे हैं जो आपको बेचा जा रहा है जो आपके so-called celebrities आ करके advertising कर रहे हैं वो खुद नहीं खाते हैं बड़ आपको खिला रहे हैं वो food है पसंद क्या है यहाँ से online यहाँ से order कर दिया हूँ आ चले चले जा रहे हैं अब फिर कह रहे हैं सुआरा आपकी बात होगा असा नहीं होता है डाइट के बारे में at least basic knowledge आप gather कर लो जो वाइट चीजे होती है उसको avoid करो वाइट क्या है? sugar, salt, white bread यह सब जो वाइट चीजे होती है उससे थोड़ा सा बच कर कर रहे हूँ तो अब fuel क्या है? fuel सिर्फ खाना नहीं है यह बहुत बड़ी गलत फैमी है गोड़ा क्या खाता है? चले तो अगर हम खिला जे तो खाता है चले कहां से खाएगा हूँ गास काता है? दम होता है गोड़े में नहीं होता है यह तो गास कहना है कर दी ना घोड़ो वाली बात गास में क्या होता है? इतना ही पता है? कोई साइंस बैग्राउंड से नहीं है क्लोरोफिल नहीं होता है? क्लोरोफिल मतलब क्या? कहां से बनता है? सनलाइट से तो इंडिरेक्टली क्या गोड़ा सनलाइट नहीं घा रहा है? Sunlight में energy है यà नहीं है Vitamin D अब देख लोती है, क्या गढ़ण होरह है Sunlight मतलब vitamin D Sunlight का रोल सिर्फ vitamin D तक है Ya sunlight के जो हजारो लाखो फाइदे है उसमें से एक है vitamin D जो फ्यूल मतलब सिर्फ खाना नहीं That is just one aspect of fuel धर्ती, जल, अगरी वायू, आकाश आपने आपी बुरा फील होना शुरू हो जाएगा अपने आपी बुरा फील होना शुरू हो जाएगा धर्ती जल अगनी मतलब सनलाइट मैं आपको बेसिक सा एक फंडा बता रहा हूं डिप्रेशन का इससे डिरेक कनेक्शन है इंडिरेक नहीं है आपको डाक कमरे में लेया करके बंद कर जिया जाए साथ दिन के लिए अंधेरे कमरे में तो नॉर्मल बंदा भी डिप्रेशन में पर चला जाए और अगर आपको खुले में छोड़ दिया जाए गोड़े की तरह गोड़ों के साथ में गोड़े भी भाग रहे हैं आप भाग रहे हैं और कुछ लोग गहास खाना चाहे तो खा सकते हैं तो क्या होगा एक हफते बाद बताने की जरुरती नहीं है अब्वियस है इसके बाद कौन सा आया वायू हवा हवा कैसी है हमारे आसपास में देली में बढ़िया है लास्ट क्या है आकाश आकाश मतलब स्पेस आपको छोटे से कमरे में बंद कर दिया जाए वहा अच्छा फॉरत लगता है या खुले में अच्छा लगता है किसी पहाड़ के टॉप पे अच्छा लगता है इस प्यास फ्यूल है या नहीं है इस पे अमरा कितना ध्यान यह ध्यान है, और शिर्फ थोर्ट पर नंबर वन थोर्ट कि मुझे यह करना है, वो करना है, में इससे यह हो गया, वो गया दूसरा, अब मैं इसको ठीक कैसे करो, ठीक कैसे करो I'm not too sure आप में से कितनों को actual में पता भी होगा कि हेल्थ की जो पीक स्टेट होती है वो कैसी होती है जब बॉड़ी माइंड इंटलेक्ट और जो अमारी बाकी की सारी एनरजीस है वो परफेक्टली काम कर रही होती है इंडिया में बहुत सारे हैं और बहुत ही रीजनेबल रेट पर है कोई भी दवाई खाने से पहले डिप्रेशन एकली साथ दिन के लिए साथ दिन के लिए जाओ जहां पर खाना धंका मिले पानी अच्छा मिले हवा साफ सुथ्री हो संलाइट मिले उसके अलावा और भी साथ राव पूरे पर इस लिए आपकी आवे पड़ी हुई है उसकेले कैंशन लिकालना बंता है नहीं बंता है गाड़ी की पिंद्नी बार आपने अच्छल में शर्विस करी अपनी बॉडिक एक इसकी तो कहीं बात ही नहीं होती है बात क्या होती है टॉप करो ये करो वो क र करें आ करो को करो करो कोब को करके भी खाचरों का कुछ उहता नहीं है और कोरें लग जाते हैं तो तो कर निया लेकन लेकन, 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 और थीक का मतलब क्या और खराप का मतलब क्या डिस एज इसी में इसका मीनिंग छुपा हुआ है सुईज, when you're not at ease इस डिजीज जो भी आप गड़बर कर रहे हो फ्यूल के लेवल पर वो गड़बर कर नहीं बंद कर दो तो बॉड़ी अपने आपी आइटीज हो जाती है वंस्यूर एट इज माइन क्लियर हो जा पर तब आप डिसीजन ले सकते हो अपने लाइफ और वहां पर जा करके आप यह सोच भी सकते हो कि यहां पर जो भी मैं अभी कर रहा हूं साथ दिन तक या दस दिन तक या फंदरा दिन तक उसको प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में अ प्रेस है जिस तरह से competitive environment है आने वाले टाइम में आप सब इस situation को face करने वाले हो तो इस problem को face करने के लिए यानि psychological level पर जो गड़बढ है उसको face करने के लिए body आपका साथ दे तो better है wish you all the very best thank you so much for coming क्राइब चांब 중요actly को सब्सक्राइब अजने में वाइब आपका साथ के ल curriculum से-वाइब है जुछ करें वन दो एक वाई प्रेस दोकरी वादी